हलो एवरीबडी मैं नाम प्रवीन है and I welcome you at free online coaching और भाववाश्राई सेंटर गाइज इस वीडियो लेक्चर में मैं आप से basically motion along the straight line यह जो topic है मैं इसको basically discuss कर रहा हूं ओके और यह हमारा जो है इस स्रीज का आई थिंक फोर्थ नंबर का लेक्चर है ओके इस दर लेक्चर एवरेज विलोसिटी इन सब topic पर जो हमने question के practice की है ओके एप्रोक्स्मेटली हम दस question के आसपस लगा चुके हैं और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग basically दो चीज की basic त्यार करेंगे एक है instantaneous velocity की ओके हम basically instantaneous velocity and acceleration हम इन दो topic को discuss करेंगे ओके देखो इनको समझने के लिए गाई जो हमारे पास जो fundamental जो टूल रिक्वायर्ड है वो क्या है वो fundamental टूल क्या है एक तो लाइक आपको differentiation आना चाहिए differentiation इसको समझने के लिए आपको क्या आना चाहिए अब ऐसा नहीं है कि आप मतलब like differentiation में जा करके आप class 12 की book लगे मैट के पकड़े हो लगे differentiation पढ़ने दो महिने तक ऐसा नहीं है बट जो basic है basic meaning of differentiation यह आपको पता होना चाहिए तो चलो गजी दोखो मैं आपको बारबार सर्जेश्ट करता हूँ कि आप जो है मेरे जो lecture है basic mathematics के उन lecture को देखिए आप मेरे vector के lecture को देखिए basic mathematics के lecture को देखिए और अगर आप इनको follow करते हुए आएंगे तो आज के topic में like differentiation वगरह मैं जो भी बात करूँगा उसमें आपको बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होगी ओके चलो तो हम सबसे पहले जा समझते हैं कि instantaneous velocity क्या होता है गाईज आप कि instantaneous velocity का मतलब जो है वो समझते होंगे instantaneous velocity का मतलब है कि जो velocity है वो change हो रही है instantaneous velocity का मतलब है विलोसिटी जो है विलोसिटी इस चेंजिंग ओके विलोसिटी जो है वो क्या कर रहा है चेंज कर रहा है और इन जनरल लाइक हमाँ पास दो तरीके हैं इन जनरल लोग दिखाते हैं फिलोसिटी को लोग time के हिसाफ से change हो सकता है अलग लग time पर अलग लग velocity आए पहले चीज़ तो दूसरी चीज़ जो है आपको लाइक विलोसिटी जो है वो position के साफ से change हो सकता है ओके विलोसिटी जो है वो position के साफ से change हो सकता है या या maybe don't know position और time के साफ से विलोसिटी का expression जो है उस तरीके से हो सकता है लाइक मैं एक्षिल जो मैं बोल रहा हूं वो क्या बोल रहा हूं यह इस चीज़ को समझने की जरूरत है और इसका जो most simple example जो है आप I hope guys आप सभी लोगों ने किसी न किसी चीज को ऊपर उच्छाला होगा ओके किसी न किसी चीज को ऊपर उच्छाला होगा जैसे for example मालो यह एक बॉल है यह बॉल है इस बॉल को हमने ऊपर उच्छाला इस बॉल को हमने क्या किया ऊपर फेका बॉल सबसे ऊपर जाएगा ऐसे और यहां जाने के बाद यह जो बॉल है यहां पहुचेगा उसके बॉल लगेगा return होने इस तरीके से कि बॉल क्या हो जाएगा भाई return होने लगेगा तो आप देखो कि एक चीज़ अगर आप को लाइक क्लास 9 में जरा भी आप पढ़े हैं तो मैं बोलूं गाइस कि इस जगह पर इस जगह पर यहां सब बॉल रिटर्न होने वाला है तो इस जगह पर बॉल की विलोसिटी क्या होगी इस जगह पर जो बॉल की जो विलोसिटी होगी वो क्या होगी अगर मैं बोलू 0 इस टाइम पर बॉल की भिलोष्टि जो होगी वो 0 होगी तो मतलब आपको इस चीज़ से कोई दिक्कट होगी आप इस चीज़ से एग्री नहीं करोगे आपको पता इस जगह पर बॉल की भिलोष्टि क्या होगी 0Гी और लेंटर शंदे यहां पर आपने दस मीटर के कि पॉर सकेंड़ के स्पीड से फेका कि तो यहां से यहां तक जाने में के जो बहुकर छेंज हो रही है जासे हम उसनफी लोगों ने कहीं ना कहीं अपनी जिन्धगे में लाएक कि स्कूल में चाहें पार्क में यह चीज देखा होगा यहां से बच्पन में हम इस टाइप के चीजों इनक्लाइन हुई चीजों पर हम स्लिप किये होंगे यहां पर स्लिप कियोंगे तो एक चीज बताओ जब आप यहां पर जस्ट बैठे हो जब यहां पर जस्ट टाइम पर आप रुके हुए थे उस टाइम पर विलोस्टी क्या थी आपकी आप जस्ट बैठे इस टाइम पर इसकी यहां पर आपके विलोस्टी थी जीरो ओके लेकिन जब आप यहां पर पहुँचोंगे स्लिप कियोंगे इस जग लो अगर आपके पास वाच भी है तो आप देखोंगे कि आपकी जो वो टाइम के आप से चेंज हो रही है तो किम एश्टी जो है वह kia हो रही है टाइम के आप से चेंज हो रही है कि सब्सक्राव कर रहे होंगे आपको लाइक में बहुत फ़्रेeln की चीज़े जैसे आप मालो आप अपनी गाड़ी को एक्सेलरेट कर रहे हैं, आप बाइक चला रहे हैं, लेटर सुझेँ, ओके, ये बाइक है, आप इस बाइक को चला रहे हैं, तो गईज अगर आप अप आप बाइक को स्टार्ट किये, आपकी भीलोश्टी क्या है? जीरो है उसके बार श्टार्ट करेंगे आप इसको एक्सलेरेट करेंगे आपके फिलोश्टी बढ़ती जाएगी उसके बार फीड क्या होगा आपकी फिलोश्टी मान लो आप पचास की स्पीड पर चलेगे आप आप आपने स्पीड पकड़ लिया पचास तो आप फिर फिलो जो है वह बेसिकली मतलब बहुत सार एकजाम पलने जिसमें आप देखो कि वह टाइम के हिसाब से पोजीशन के हिसाब से चेंज होती रहती है तो यह जो टाइम के हिसाब से जो फिलोष्टी चेंज हो रही है जैसे यहां पर यहां पर कुछ अलग फिलोष्टी यहां पर हम इसको ही क्या बोलते हैं हम इसी को क्या बोलेंगे इस्टन्टेनियस विलोस्टी हाद एक इस्टेंट पर जो विलोस्टी है वो बिसक्लिए चेंज हो रहा है ओके आपको यहां तक कुछ दिक्कत नहीं हो रही होगी और आप इस चीज़ से करोगे कर रहे होंगे तो फिलोसिटी क्या होती है टाइम की हिसाप से चेंज होती है चेंज होती रहेगी टाइम की हिसाप से पोजीशन की हिसाप से तो हम उसको इस्टेंटेनियस विलोस्टी बोलेंगे अब अभी हम लोग क्या consider करने वाले हैं जब velocity time की हिसाब से change हो तो क्या होगा when velocity change with time then जब velocity time की हिसाब से change होती है तो क्या होता है और इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे ओके और instantaneous velocity क्या होती है हम दो चीज अभी हम किसी पर discuss करेंगे change in velocity change in velocity with time this is the first thing इसको मैं second करता हूं ओके और और हम क्या करेंगे दूसरा instantaneous और हम किसके बात करेंगे instantaneous velocity की ओके यह जिस दो फॉस्ट हम इन दो चीजों के बारे में बात करेंगे आपको मतलब इन चीजों से जरा भी कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा तो सबसे पहले instantaneous velocity की हम बात करते हैं हम किसकी बात करते हैं instantaneous velocity की देखो गाईज पहले चीज़ फिलोसिटी क्या होती है इस चीज़ पहले आप फिर से डिफाइन करते हैं विलोसिटी क्या होती है विलोसिटी क्या होती है तो आप यह बोलोगे भई कि इस तरीके से बाई मतलब बोल सकते हो इस तरीके से बाई मतलब बोल सकते हो अब ही हम लोग गाईज थोड़ा ग्राफ के बारे में कंसिडर करते हैं जैसे दोखो लाइक अम मैं मैं थोड़ा विलोसिटी जो पोजीशन टाइम ग्राफ है मैं उसकी बात करता हूं मैं किसकी बात करता हूं लेट में डिसकर्स अबर पोजीशन टाइम ग्राफ ओके मतलब एक एक्सेस पर पोजीशन होगा दूसरे एक्सेस पर टाइम होगा ओके चलो तो यह हो गया पोजीशन और यहां पर क्या हो गया टाइम ओके तो एक मान लो यह ग्राफ जो है अच्छा एक देखो मैं तीन ग्राफ बनाता हूं पाले मैं कुछ तीन ग्राफ बनाने लो ओके एक ग्राफ क्या है दो यह है पोजीशन दूसरा में टाइम इस एक्सेस में अगर पोजीशन इसको पी लिखता हूं टी फोटाइम और जो थर्ड है यह भी पी है और यह टी है तो एक ग्राफ मैंने यह बनाया मानलो लेटर सजों यह पॉइंट जो है यह एक्स नॉट है और यह ग्राफ मेरा यह रहा दूसरा तीसरा ओके चलो यह तीन ग्राफ हमने बनाए और इन तीन ग्राफ की मरद से हम थोड़ा विलोसिटी के बारे में समझने की कोशिस करते हैं अच्छा एक्चे बताओ मैं इसको ए लिखता हूं इस दे ए बी सी अच्छे बताओ यह किस ग्राफ में मोसन हो रहा है कौन इन में से कौन सा जो ग्राफ है जिसमें भिलोसिटी जो है मोसन हो रहा है इनमें से कौन से सा ग्राफ है जिसमें मोसन हो रहा है चला मैं कोश्टन भी लिख देता हूं इन विच ग्राफ पार्टिकल इन मोसन हो रहा है तो देखो जो मोसन है पार्टिकल का वह बिसकले मोसन क्या होता है मोसन का क्या मतलब होता है चलो मैं वेट करने दो आप विडियो को पोस करो इसमें comment में लिखो कि motion not in motion आपको comment क्या करना है not in motion उसके बाद लिखना है A B O C इन में से भी इन तीनों ग्रस आपको देख जिन में से भी आपको लग रहाए कि motion नहीं हो रहा है वो ies आपको लिखनी है सक्क्समें का लिखना है नॉट quarter in all By State अगर आपको देखकर लगता है कि graph a नहीं हो रहा है तो लिखो ए अपको लगता है कि बामोस यह हो रहा है तो लिखो भी और सी में नहीं हो अब हम जड़ाम मोशन मोशन होता क्या है कि मोशन में क्या होता है कोई बतागा मुझे comment section में और दो कि मोशन में क्या होता है touchdown ज़ है ऐसले मशन में क्या उता है चेंज इन पोगीश्चन बिश्चन ऑप विट टाइम तो टाइम के रिस्पेक्ट में अगर पोजिशन का चेंज हो रहा है तो हम इसको क्या बोलेंगे भी मोर्शन है चेंज इन पोजिशन विट टाइम देखो टाइम जो है हमेशा बढ़ता रहता है अगर आप इस चीज को यह बहुत इंपोर्टन चीज है टाइम जो है हमेशा मतलब इंक्रीज होता है टाइम ऑल्वेज इंक्रीज अगर टाइम बढ़ रहा है उसके हिसाप से आपको पोजिशन भी चेंज हो रहा है तो हम क्या बोलेंगो भाई कि जो अबजेक्ट है वो हमारा मोशन में है बेसिकली ओके तो आओ जड़ा हम इस ग्राफ को समझने की कोशिस करते हैं कि देखो ताइम टीज ऑड़्वेज उकल टू healing प्जाल पे परटिकल का ऐ пожशन पॉइस टॉइस पॉइंड की बन आप टी अब यहां पर सका पोजीशन क्या है ऑगेन पोजीशन डेग्शमाट इस्टाइम पे वर भी कैरे एक एकल एक हैं तो जो ग्राफ एब है वो किसका छीन किसका ग्राफ है यह किसी स्टेश्नरी औबिजर्ट कि वी लिआ सो ठोक्राफ एक शुड़ ग्राफ ओज़ेटि यह किसका ग्राफ है एकring आप को से ग्राफ है जो जो ऐसे पारिकल सैंइंग पारिकल इस इस ब्रम लूम से इनौट इस देशंडास मैं नहीं है तो घ्रा 허उन condition और अब हम यहां बी पर आते हैं देखो बी बी में जा देखते हैं कि एक चीज़ देखो टाइम टी इस उकल टू जीरो पार्टिकल यहां पर था टाइम टी बढ़ा पार्टिकल का पोजिशन चेंज हुआ टाइम टी बढ़ा पार्टिकल का पोजिशन क्या हुआ चेंज हुआ अगें पार्टिकल का पोजिशन क्या हो रहा है चेंज हो रहा है बार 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 पार्टिकल का पोजिशन हम कंटिनुवसली चेंज हो रहा है देखो यहां पर एक्स के बेलू कुछ है यहां पर कुछ और ह इसका मतलब क्या है कि यह जो ग्राफ है यह किसी ऐसे पार्टिकल का मोशन रिप्रेजेंट कर रहा है जो बिसके लिए मोशन में है इसके सब्सक्राइब क्या है मोशन में है यहां पर देखते हैं इस जगह पे यहां पर देखो टाइम T is equal to 0 पार्टिकल यहां पर था टाइम T is equal to 1 पार्टिकल यहां पर है फिर पार्टिकल कुछ देवाद है यहां वह पहुचा फिर पार्टिकल जो है आगे पार्टिकल का पोजिशन क्या हो रहा है पोजिशन जो हो ओके पार्टिकल का जो पोजीशन है वो क्या हो रहा है भाई कंटीनीवस चेंज हो रहा है आई होब गईज आपको मतलब इस चीज में कोई दिक्कत नहीं हो रहे होगी अगर मैं बोलूँ कि ये वाला पार्टिकल जो है मोशन में नहीं है और बाकी दोनों मोशन में है तो कोई दिक्कत नहीं है ओके अब एकची देखो एकची देखो गाईज माल लो ये पॉइंट जो है इसको मैं एक्स वन मान रहा हूँ यहाँ पर मैं बोलूँ एक्स टू यहां पर मैं बोलू X3 इसको लेटा सजो T1, T2, T3 ओके तो अब मैं लिख कर देता हूं This is the straight line यह क्या है This is the straight line ओके यह क्या है यह straight line तो एक ची बताओ guys यहां पर पार्टिकल ने कितना displacement किया इस time period में 0 से लेकर T1 के बीच पार्टिकल ने कितना displacement किया तो पार्टिकल का अगर मैं displacement की बात करूं तो I can write that X1-X0 ओके X0-S0 और इसको इतना displacement करने में कितना time लगा भाई इसको displacement करने में जो time लगा वो हो गया T1 अब ध्यान से देखो यह है क्या basically X0-X1 जो है यह basically इस length की बात कर रहा है कि यह जो length होगी समझे हो X1-X0 जो है basically यह वारा length होगा और T1 जो है यह length होगा अब ध्यान से देखो this is the basically tan theta यह क्या है यह है 10 theta और मैं इसी को हम लोग क्या बोलते है this is the basically slope यही है slope यह क्या है यह basically slope है यह जो है यह जो line है मतलब यह जो line है यह जो line है इस line का जो slope होता है that slope is basically tan theta और यहीं velocity है यहीं क्या है मतलब velocity क्या होती है दोखो मैं आपको लिखूँ मैं एक नंबर का जो सबसे जबजस्त जो चीजें है वह अगर आपको बोला जाए तो विलोसिटी विलोसिटी इस बेसिकली slope of position विलोसिटी क्या है जो विलोसिटी है वह होता है आपका पोजीशन टाइम ग्राफ का स्लोप समझे हो जो पोजीशन टाइम ग्राफ है उसका जो स्लोप होगा डैस स्लोप विल विलोसिटी अगर आप जो है मेरे बेसिक मैथमेटिक्स के लेक्चर देखे होंगे तो इस चीज को आप पकर रहे होंगे इसका जो स्लोप होगा यहां पर यह जो टैन ठीटा है यह जो टैन ठीटा है तैन ठीटा इस दबेसिक्स की भिलोसिटी अब देखो अब इस केस में जब यह स्ट्रेट लाइन है अब जब पोजिशन टाइम ग्राफ जो है अगर यह जब स्ट्रेट लाइन है तो आपका यह जो स्लोप है यह कॉंस्टेंट है इस बाइन है इन केस ओफ जो स्लोप क्या है यह अंगल कीटा this is also going to be the ठीटा यह अंगल भी क्या होगा ठीटा होगा तो पोजिशन टाइम ग्राफ, पोजिशन टाइम ग्राफ is a straight line, then slope is constant and that is why velocity is constant, so position टाइम ग्राफ अगर יो है, अगर इस्ट्रेट लाइन है तो slope क्या होगा constant होगा, if position time graph if position time graph is a straight line if position time graph is a straight line then slope is constant slope is constant that means velocity is constant तो गैस देखो मैं मेरा ये परस्नल सेलेशन है आपको अगर कोई एक डेफिनिशन जो है अगर आपको ध्यान में रखना है इस विलोसिटी का स्पीड का तो वो कौन सा डेफिनिशन है आपको इस चीज को ध्यान में रखनी चाहिए गर फिलोसिटी टाइम ग्राफ है तो पोजिशन टाइम ग्राफ है या तो जो पोजिशन टाइम ग्राफ का जो जो स्लोप होता है वो स्लोप जो होता है वहीं स्लोप फिलोसिटी होती होती का लाता है ओके फिलोसिटी इस स्लोप पोजिशन टाइम ग्राफ और अगर वो graph is straight line है तो जो straight line का slope है वो constant होता है that means velocity जो constant होगा या मैं बोलू अगर velocity constant है और other word में मैं क्या बोल सकता हूँ इफ विलोसिटी इच कॉंस्टेंट गर विलोसिटी क्या है constant है तेन पोजीशन टाम ग्राफ विश्टेट लाइन तेन पोजीशन टाम ग्राफ विल विल भी स्टेट लाइन तो देखो ग्राइज अगर आपको यह चीज़ पता है यह चीज़ ची़ के वारे में आइडिया है तो आप इसको बहुत आसानी से भाई एनलाइज कर सकते हो आपको इसमें कोई जला भी दिक्कत नहीं होने वाला है ओके इस चीज में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा अगर आपको यह यह जो चीज है अगर इसके बार में आपको आइडिया है तो यू कर आणाइज इस सू धी प्रडामेंटल वे तो अंडरस्टेंड अं नम mathematical way to understand velocity ओके और अभी आपके टाइम में मतलब आप स्टेंडर में हो उसमें इस चीज़ को समझने की जुरूरत है जो mathematical representation है velocity को समझने की जुरूरत है चलो अब देखा जाए गाईस अब मैं बोलू कि जो जो बिसकली पोजिशन टाइम ग्राफ जो पोजिशन टाइम है उसका जो ग्राफ होगा वहीं फिलोसिटी होगा जो जो स्लोप है यह जो यहां पर जो पोजिशन टाइम ग्राफ है इसमें जो पोजिशन टाइम ग्राफ है जो पोजिशन टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है slope is basically velocity और आप इस तरीके से करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है क्योंकि अब आगे का हमार जो भी explanation है इसी चीज़ पर डिपेंड करेगा कि आप इस चीज़ को कितना बढ़िया से समस्ति हो अब इस केस में डिसकस करते हैं देखो अब यहां पर इस पॉइंट पर मैं स्लोप की बात करों तो देखो इस स्लोप होगा यहां पर मैं स्लोप की बात करों है तो समस्यों इस point पर उस पॉइंट पर जो ठोगा वह यह होगा यहां स्लोप यह होगा इस जगह पर सहलोप जो होगा कि वह यह होगा था ऊंप कि तो देखो slope से मेरा मतलब है, मैं बोलू किसी ग्राफ पे slope, तो मेरा किसी का ही मतलब होता है बसके एक tangent से. Slope से क्या मतलब है? Slope से क्या मतलब है भई? Slope Slope से क्या मतलब है भई? की tangent Slope of tangent slope of tangent ओके जो tangent है उस tangent का slope क्या होगा समझ रहे हो this is the meaning of basically slope हम यहाँ पर slope से मारा यह मतलब होता है तो अब देखो जिसे यहाँ पर चलो यहीं पर में बना देता हूं तो देखो यहाँ पर इस जगह पर जो slope है कुछ और होगा कि इस जगह पर slope कुछ और होगा शफ्याओ तो यहाँ पर कुछ अलग भिलोश्टी होगी- यहाँ पर कुछ अलग भिलोश्टी हूगी तो इस चीज से अग्ifically कर रहे होगे यहाँ पर कुछ अलग velocity होगी और यहां पर अलग velocity होगी देखो अगर मैं बोलू कि यहां पर मैं कैसे slope की कैसे बात करहा हूँ आप हो सकता है कि आप बोलो कि यहां सर आपने जैसे बोला कि जो slope है slope of the position time graph is called velocity ठीक है मान लिया देकिन हम इसको realize कैसे करें यहाँ पर यहाँ पर हम कैसी realize करें तो देखो आओ थोड़ा मैं एक graph बनाता हूं इस टाइप का कुछ let us assume guys कि time t is equal to t1 पर particle यहाँ पर था time t is equal to t1 पर जो particle था वो यहाँ पर था और इसका position जो है वो basically यहाँ पर है x1 ओके अब क्या हुआ कि अब यहाँ पर यह अब यह जश्ट इसके मतलब टीवन के जश्ट बाद जश्ट बाद लेटर से जुम इस टाइम पर जो पार्टिकल है वो कुछ यहाँ पर है ओके और इसका जो position है वो basically क्या हो गया एक्स टू है तो अम मैं बोलूँ कि यह देखो एक चीज़ हो भाई आप गाड़ी चलाए हो गया मालो आप बाइक से जा रहे हो यहाँ पर यह बाइक है तो जब मालो टीवन पर आपकी जश्ट बाइक यहाँ पर हो तो कुछी देर बाद जो बाद जो है आपके बाइक का पोईशन इस जगह से चेंज हो करके इस जगह से चेंज हो करके कुछ यहाँ पर पहुच जाएगा कुछी दे मतलब कुछ देर कितना नजदीक होगा उस पर थोड़ा सा बोलना बहुत बहुत दिक्कत है अगर आपको डाउट हो रहा है तो आप मेरे जो बेसिक मैलतमेटिक्स जो है उनके प्लस डेल्टा टी यहीं कुछ देर जो मैं बोला कुछ देर तुरंत बाद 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 और यह जो x2 है what can I write here x2 is equal to x1 plus delta x x1 plus delta x मैं बहुत असानी से इसको लिख सकता हूँ और और क्या है यह x1 just नजदीक वाला आप देखो न यह x1 क्या है यह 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 delta x क्या है जो just नजदीक है कितना नजदीक तो दम पास में नजदीक वाला तो गाइस देखो अगर मैं अब इस केस में मैं displacement की बात करूँ अब इस केस में किस के बात करूँ displacement की बात करूँ तो displacement क्या होगा जो displacement होगा हमारा जो हमारा displacement होगा वो क्या होगा displacement is equal to x2 minus x1 और यह बिसके लिए क्या हो जाएगा delta x ओके time taken इतना displacement करने में time किनना time लगा time taken क्या होगा तो t2 minus t1 that is delta t ओके अब गाईज अगर मैं basic basic definition पर जाऊं basic definition जैसे हमने पहली बार definition क्या देखा था भई कि एक सेकेंड में जो distance travel करें that is a velocity basic definition क्या था कि एक सेकेंड में जो displacement हो रहा है वहीं velocity है तो चलो आओ ज़र हम इस से हमजान निकालने की कोसिस करते हैं देखो delta t delta t time में delta x displacement हो रहा है delta t time में delta x displacement हो रहा है तो एक सेकेंड में कितना होगा भई यह क्या होगा एक सेकेंड में क्या होगा यह displacement होगा एक सेकेंड में इतना ही नद displacement होगा और इसी यह जो displacement हो रहा है एक सेकेंड में हम इसी को तो इसी को बोलते हैं यहीं तो होता है आपका इसी को क्या बोलते हैं यहीं क्या होगा भाई इसी यहीं क्या होगा भाई इसी दशीकली स्लूप डेल्टा एक्स बाई डेल्टा ट आप ध्ढहानसर देखो दोखो हीं यह बिस ख conservatives क्लाइट बन रहे है किने तो यहीं क्या ही है डेल्टा एक्स बाई डेल्टा ट अब ध्ढहानसर देखो यह हो गया आपका डेल्टा T, इस डेल्टा X, तो यह क्या है, इस इस दो स्लोप, टैन ठीटा यहीं है, डेल्टा X by डेल्टा T, तो क्या है यह स्लोप है न, समझ रहे हो, तो यहीं क्या है, इस दो स्लोप, इस इस, स्लोप, और पोजीशन टाइम ग्राफ, पोजीशन टाइम ग्राफ, I know guys, मुझे पता है, कि आपको, इस को, मतलब, इस चीज़ को एसेप्ट करने में टाइम लगेगा, क्योंकि यह चीज, यह जो टेकनिक है, यह आपके लिए बिल्कुल ही नहीं है, आपको विश्वासी, जैसे दो को, कोरोना सब जगा फैला हुआ है, लोग विश्वासी नहीं करते को, कोरोना है, तो, सेम वे में आपको इस चीज को एसेप्ट करने में कि यहीं विलोसिटी है, लगेगा टाइम, बट कोई इसू नहीं है, आप इसको बार-बार इस चीज़ पर एनालाइज करो, और आपको पर चलेगा, आप इस चीज़ को रिलाइज कर लोगे, कि जो पोजिशन टाइम पर जो, स्लोप होता है, that slope is basically विलोसिटी, ओके, और गाईज दखो, हम इसी चीज़ को, हम क्या लेखते हैं, डी एक्स बाइडी टी, इस इकल टू फिलोसिटी, हम इसी को क्या लेखते हैं, डी एक्स बाइडी टी, जो फिलोसिटी होता है, ओके, तो, that's all guys, आज के लिए इतना ही, और, I hope कि यह जो हमारा वीडियो लेक्चर है, यह आपके स्टेडी में हेल्फुल होगा, and guys, if you like my video, then don't forget to subscribe my YouTube channel, free online coaching, and भभभवान स्टाइज सेंटर, thank you for watching, have a nice day.